हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top 10 classes. मैं अभिषेक आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग समुच्चय पढ़ रहे हैं। समुच्चय की प्रश्नावली 1.5 के बाकी बचे प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। हम लोगों ने पिछली वीडियो में प्रश्नावली 1.5 की प्रश्न संख्या 3 को पूरी तरह समाप्त किया था। आज हम लोग उस आगे बढ़ाते हैं प्रश्नावली को। प्रश्नावली में आज है प्रश्न संख्या 4। प्रश्न संख्या 4 में है कि यदि एक सार्वत्रिक समुच्चय उन्होंने दिया है, सार्वत्रिक समुच्चय यू में हमें अवयव दिए गए हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। उसके बाद हमें उन्होंने समुच्चय दिया है, एक दूसरा समुच्चय है ए। ए में हमारे पास अवयव हैं 2, 4, 6, 8। फिर हमारे पास एक दूसरा भी समुच्चय उन्होंने दिया है बी बराबर 2, 3, 5, 7। ठीक है, आगे उन्होंने कहा है तो सत्यापित कीजिए। तो क्या कीजिए, सत्यापित कीजिए। पहली बात उन्होंने कही है कि A union B का डैश, A union B का whole dash equal to A dash intersection A dash intersection B dash. ठीक है, यह हमें क्या करना है, सत्यापित करना है। यदि आपने पिछली वीडियो देखी है तो हमने आपको पूरक समुच्चय पढ़ाया है। पूरक समुच्चय में हमने पूरक समुच्चय के गुणधर्म पढ़ाए हैं, जिसमें हमने एक गुणधर्म आपको ये भी पढ़ाया था कि यदि A union B का होल इंटरसेक्शन पूछा जाएगा, यदि A union B का होल इंटरसेक्शन होगा तो इसका डायरेक्ट आंसर आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि A का इंटरसेक्शन और B के इंटरसेक्शन का, बी ए का क्या निकाल कर ले, ए का पूरक समुच्चय निकालें और बी का पूरक समुच्चय निकाल करके दोनों का क्या कर लें, इंटरसेक्शन कर लें, तो भी जो हमें मिलेगा वो क्या होगा, ए यूनियन बी का होल डैश। ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ देख रहे हैं, हमें यहाँ दिए गए अंक समुच्चय से सत्यापित करना है इसे। तो सबसे पहले हम लोग बायां पक्ष ले लेते हैं। बायां पक्ष हमारे पास क्या है, बाएं पक्ष में हमारे पास है ए यूनियन बी का होल डैश। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, ए यूनियन बी। क्या निकालेंगे, ए यूनियन बी। पहले ए यूनियन बी निकालेंगे तो ए यूनियन बी में ए और बी के अवयव को क्या करेगा, मिला के लिखना है हमें। ठीक है ना, ए यूनियन बी में तो देखिए हमारे पास यहाँ भी 2 है, यहाँ भी 2 है, तो एक ही बार 2 लिखा जाएगा। फिर क्या है, यहाँ 4 है और यहाँ कौन है, 3 है, तो 3 भी लिखा जाएगा। फिर कौन लिखा जाएगा, 4 लिखा जाएगा। फिर कौन लिखा जाएगा, 5 लिखा जाएगा। फिर 6 लिखा जाएगा और आगे 7 और 8 भी लिखे जाएंगे। ठीक है, यूनियन का मतलब होता है दिए गए दोनों समुच्चयों में अवयव को क्या किया जाए, मिला के लिखा जाए। तो ये हमारे पास जो बना है वो कौन है, ए यूनियन बी। हमें इसका क्या ज्ञात करना है, पूरक समुच्चय डैश। ठीक है ना, तो डैश का मतलब क्या होता है, दिए गए समुच्चय को सर्वात्रिक समुच्चय से क्या करेंगे, तुलना करेंगे और लिखेंगे क्या। इसका डैश ज्ञात करने के लिए हम देखेंगे यू में ए यूनियन बी के क्या अवयव जो यू में क्या है, अगर नहीं है, जो यू में क्या है नहीं है, वो हमारा क्या कहलाएगा, ए यूनियन बी का होल डैश। तो देखिए हमारे पास यहाँ 2 है, यू में भी 2 है, यहाँ 3 है, यहाँ भी 3 है, ये 4 है, यहाँ भी 4 है, यहाँ 5 है और यू में भी 5 है, यहाँ 6 है और यू में भी 6, 7 भी है और कौन 8 भी है। तो कौन कौन से अवयव बच गए जो नहीं है, पहला है 1 और दूसरा कौन सा है 9। ये जो दो अवयव बच गए थे यू में नहीं, हमारे पास कहाँ ए यूनियन बी में नहीं थे लेकिन यू में थे, तो हमारा क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी का होल डैश। ठीक है, इसी प्रकार हम लोग क्या ले लेंगे इसमें से, दायां पक्ष। दायां पक्ष में हमें क्या करना है, A dash intersection B dash. तो सबसे पहले हमें क्या ज्ञात करना है, ए डैश, और उसके बाद क्या करना है, बी डैश, और दोनों का क्या लिखना है, इंटरसेक्शन लिखना है। तो ए डैश ज्ञात करने के लिए क्या लिखेंगे, you minus ए, क्या लिखेंगे, you minus ए, और इंटरसेक्शन करेंगे किसका, बी डैश ज्ञात करने के लिए you minus B. ठीक है ना, यू के वे अवयव जो ए में नहीं है, यू के वे अवयव जो बी में नहीं है। इस बार ए की तुलना यू से करनी है और बी की तुलना यू से करनी है। तो देखिए यू और ए, यहाँ देखिए ए में हमारे पास कौन है, सम संख्याएं हैं सब, 2 है, 4 है, 6 है, 8 है। तो यू में सम संख्याओं को छोड़कर शेष सभी लिखे जाएंगे। कौन कौन से, देखिए ध्यान से, यहाँ यू में कौन, 1 लिखा जाएगा, फिर कौन लिखा जाएगा, 2 यहाँ है, 2 यहाँ भी है, नहीं लिखा जाएगा, 4 नहीं लिखा जाएगा, तो कौन लिखा जाएगा, 3 लिखा जाएगा, फिर उसके बाद कौन लिखा जाएगा, 5 लिखा जाएगा, 5 के बाद कौन लिखा जाएगा, 6 है, 7 लिखा जाएगा, 7 के बाद कौन लिखा जाएगा, 8 नहीं लिखा जाएगा, 9 लिखा जाएगा। ठीक है, हमें इंटरसेक्शन करना है, क्या, u minus b, u minus b ज्ञात कर लीजिए। U minus B के लिए हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए यहाँ 2 है, यहाँ भी 2 है, इसलिए कौन लिखा जाएगा, 1 लिखा जाएगा। फिर कौन लिखा जाएगा, 2 है तो 2 मिल गया, 3 मिल गया, 5 भी मिल गया तो 4 नहीं मिला, 4 लिखा जाएगा। आगे बढ़े 7 मिल गया, 6 नहीं मिला था, 6 लिखा जाएगा। और आगे बढ़ेंगे तो कौन, 8 और 9, 8 और 9। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इंटरसेक्शन करना है। क्या करना है, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब है कि इन दोनों समुच्चयों में जो उभयनिष्ठ हैं सिर्फ वो लिखे जाएंगे। तो वो कौन कौन से हैं, वो कौन है, एक तो हमारे पास कौन है, 1 है, और अगला कौन सा है, ये हमारा 3 है लेकिन यहाँ 3 नहीं है, यहाँ 5 है, यहाँ 5 नहीं है, यहाँ 4 है, यहाँ 4 नहीं है, यहाँ 6 है, यहाँ 5 है। तो मिल कौन कौन से रहे हैं, सिर्फ हमारा एक मैच कर रहा है, दूसरा कौन सा मैच कर रहा है, 9 मैच कर रहा है। ठीक है, तो दोनों में उभयनिष्ठ कौन है, 2 हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि बायां पक्ष बराबर क्या है हमारा, दायां पक्ष, इसलिए हमारा A union B का होल डैश इक्वल टू क्या है, A dash intersection B dash. ठीक, इसी प्रश्न में उन्होंने दूसरी सवाल में दी है, दूसरे सवाल दिए सत्यापित करने के लिए, ठीक है। दूसरे सवाल में उन्होंने क्या दिया है, कहा है A intersection B का होल डैश बराबर है किसके, कह रहे हैं A dash union B dash के, ठीक है ना। देखिए ध्यान से, हम लोगों ने फिर जब हम लोग पूरक समुच्चय पढ़ रहे थे तो पूरक समुच्चय में हम लोगों ने क्या करा था, इसे प्रॉपर्टी में पढ़ा था कि यदि हमें दिया जाए, क्या दिया जाए, ये हमने गुण में पढ़ा था, गुणधर्म में, कि यदि A intersection B का होल डैश है, ठीक है ना, तो आप क्या कर सकते हैं, इसे A dash union B dash की फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ क्या करना है, इस बार दी गई सवाल के हिसाब से इसे सत्यापित करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या ले लेते हैं, बायां पक्ष ले लेते हैं, ठीक है। बायां पक्ष, बायां पक्ष में हमारे पास क्या है, A intersection B का होल डैश, ठीक है, A intersection B का whole dash, A intersection B का होल डैश हो जाएगा। तो इसे ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले A intersection B निकालेंगे और A intersection B का क्या निकाल देंगे, डैश, मतलब पूरा समुच्चय, ठीक है। तो A intersection B मतलब इन दोनों में जो कॉमन है कौन है, एक तो दो कॉमन है, ठीक है, और कौन कॉमन है, 4 नहीं है, 6 भी नहीं है, 7, सिर्फ और सिर्फ कॉमन कौन है, 2 है, ठीक है ना। तो हमने यहाँ क्या लिया, 2, और 2 का हमें क्या निकालना है, डैश। क्या निकालना है, डैश, मतलब ये जो अवयव है इसका जिसका डैश हमें निकालना होता है उसका मतलब होता है u minus उसका इंटरसेक्शन, u minus उसका इंटरसेक्शन। तो अगर u minus उसका इंटरसेक्शन कर रहे हैं आप, तो यहाँ कर सकते हैं u minus A intersection B, ठीक है ना। तो यहाँ बात जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, u के वे अवयव जो A intersection B में नहीं है, तो u में कौन कौन से अवयव हैं, 1 से लेकर के 9 तक हैं, तो ये हमारा ये u रहेगा और इसमें कौन हो जाएगा, इसमें सिर्फ और सिर्फ 2 आएगा, ठीक है ना। U में से 2 को छोड़कर बाकी सब हमारे क्या कहलाएंगे, A intersection B का डैश। तो हमारा कौन कौन हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, उसके बाद कौन, 4, 5, 6, 7, 8 और 9। ये रहा क्या, A intersection B का होल डैश, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, तो हम लोगों को क्या ज्ञात करना है, A dash union B dash, ठीक है। A dash union B dash ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, u minus ए, ठीक है, u minus ए का मतलब क्या हो जाएगा, ए डैश यूनियन क्या, यूनियन u minus B, ठीक है, ये हो गया। तो सबसे पहले हम लोग u minus ए और u minus B ज्ञात कर लेते हैं। आप देखें तो u minus ए यहाँ और u minus B यहाँ हम लोगों ने ज्ञात किया था, तो यहाँ हो जाएगा 1 3 5 7 9, यहाँ क्या हो जाएगा 1 3 5 7 और 9। यूनियन करना है, किसके साथ यूनियन करना है, u minus B, 1 4 6 8 9।
1 4 6 8 9, ठीक है। तो हमारा यहाँ क्या हो जाएगा, यूनियन ज्ञात करना है। यूनियन का मतलब सब मिला के लिखना है, सब मिला के लिखेंगे तो, लेकिन आप देख पा रहे हैं इन दोनों को मिला के जब लिखेंगे यहाँ 2 आपको नहीं मिलेगा, बाकी सब मिलेंगे। 1 2 यहाँ भी नहीं है, 3 यहाँ है, 4 यहाँ है, 5 यहाँ है, 6 यहाँ है, 7 यहाँ है, 8 यहाँ है, 9 यहाँ है और 9 यहाँ भी है। तो कुल मिला के क्या लिखा जाएगा, 1 3 4 5 6 7 8 9 10, अरे 9 तक ही लिखा जाना है, सॉरी 9 तक, ठीक है ना। ये हो गया हमारा क्या, A dash union B dash. तो आप देख पा रहे हैं ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश और A dash union B dash union B dash दोनों आपस में क्या है, बराबर हैं, ठीक है ना। तो ये भी दोनों, ये बात भी हमारे लिए क्या है, सत्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग प्रश्न संख्या 5 की ओर। प्रश्न संख्या 5 में उन्होंने कहा है निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए उपयुक्त वेन आरेख खींचे, ठीक है ना, उपयुक्त वेन आरेख खींचे। अगली सवाल में हमें वेन आरेख बनाना है। क्या बनाना है, वेन डायग्राम। देखिए वेन बनाते हैं हम लोग। पहली सवाल है हमारे लिए, वेन बनाना है, वेन आरेख। कह रहे हैं ए यूनियन बी का, ए यूनियन बी का, ठीक है, ए यूनियन बी का डैश, ठीक है, ए यूनियन बी का क्या ज्ञात करना है हमें, डैश ज्ञात करना है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए ए यूनियन बी का डैश कैसे ज्ञात करेंगे। ए यूनियन बी का डैश ज्ञात करने के लिए हम लोग सबसे पहले ए यूनियन बी के होल डैश को लिखेंगे u minus A union B, ठीक है ना, u minus A union B, अर्थात u के वे अवयव जो ए यूनियन बी में नहीं है, u के वे अवयव जो ए यूनियन बी में नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग क्या बना लेते हैं, सबसे पहले हम लोग वेन आरेख में ए यूनियन बी बनाते हैं। क्या बनाते हैं, ए यूनियन बी। हमारे पास ये जो समुच्चय है वो किसका है, यू का है, ठीक है। हमने यहाँ क्या किया, ए बना दिया, और ये जो दूसरा बनाया है वो क्या बनाया है, बी, ठीक है ना। ये हमारे लिए कौन है, ए है, ये कौन है, बी, ठीक। अगर हम ए यूनियन बी बनाएंगे तो ए यूनियन बी में ये पूरा पार्ट क्या किया जाएगा, रंगा जाएगा, छायांकित किया जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए हमने जिस भाग को छायांकित किया है ये पूरा भाग हमारा क्या कहलाएगा, ए यूनियन बी, ठीक है ना। ये छायांकित भाग जो हमारा है वो हो जाएगा ए यूनियन बी। परंतु हमें ज्ञात क्या करना है, U minus A union B। U minus A union B का मतलब है कि इसे इसमें से जितने अवयव हैं उन्हें छोड़ करके, तो उन्हें अगर छोड़ देंगे तो जो बाहर वाली पार्टी दिख रही है वो रंगी जाएगी। अगर हम लोग उसके लिए बनाएं, पूरा बना रहे हैं, पहले तो हमने आपको ए यूनियन बी बना के दिखाया है, अब हम जो बना रहे हैं वो क्या है, ए यूनियन बी का डैश। ए यूनियन बी का क्या है, डैश। ए यूनियन बी ऐसे बनेगा, ठीक है। अब हम लोग ये ले लिए यू, क्या ले लिए, यू। इसमें हमारे पास ये कौन है, ए है, ये, और ये दूसरा कौन है, बी। ये ए है और ये कौन है, बी। इस बार हम लोग ए और बी को नहीं रंग रहे हैं, ए और बी को छोड़ करके से सारी चीज को रंग दे रहे हैं। ये जो आपको रंगीन भाग दिख रहा है ये भाग आपका क्या कहलाएगा, ए यूनियन बी का होल डैश।
ठीक है, ए यूनियन बी का होल डैश, ठीक, ये हमारा क्या है, ए यूनियन बी का होल डैश, ठीक है, ए यूनियन बी का होल डैश, ठीक है। आप इस क्रम में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या बनाएंगे, A union B. A union B को बनाने के बाद क्या करेंगे, उसे छोड़ देंगे, तब आपको पता चलेगा कि हमें ये नहीं रंगना था, हमें यू के वे अवयव रंगने हैं जो ए यूनियन बी में नहीं है, ठीक है ना। तो ए यूनियन बी में जो रहेंगे वो तो रंगे नहीं जाने हैं, यू के रंगे जाने हैं। तो हमने क्या कर दिया, यहाँ देखिए हमने यू के रंग दिए हैं, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। अगले सवाल में उन्होंने कहा है कि हमें रंग के दिखाइए, दूसरी सवाल उन्होंने दी है। दूसरे सवाल के लिए वेन आरेख बनाना है। दूसरी सवाल है हमारे लिए A dash intersection A dash intersection B dash, ठीक है ना। हमने गुणधर्म पढ़ा है किसके लिए, पूरक समुच्चयों के लिए। पूरक समुच्चयों के लिए जो गुणधर्म पढ़ा है उसमें इस बात को ऐसे भी लिखा जा सकता है कि ए यूनियन बी का जो होल डैश है, ए यूनियन बी का जो क्या है, होल डैश है, ये बराबर होगा A dash intersection B dash के, ठीक है ना। दोनों का पहले ए डैश निकाल लीजिए, फिर बी डैश निकाल कर दोनों का इंटरसेक्शन कर दीजिए, तो दोनों बात क्या हो जाएगी, एक ही हो जाएगी। अर्थात यहां देखेंगे आप तो ए यूनियन बी का होल डैश, अब भी ये बात वही है, तो वेन आरेख भी क्या बनेगा, सेम टू सेम इसी प्रकार से बनेगा सवाल नंबर 1 की तरह, ठीक है। लेकिन अगर आप उसे दूसरे वे में देखना चाहें कि डायरेक्टली अगर आप A dash intersection B dash बनाना चाहें तो देखिए A dash intersection B dash कैसे बनेगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग इसे क्या बना लेते हैं, यू बना लेते हैं। ये हमारा हो गया क्या, ए, और ये हमारा क्या हो गया, बी, ठीक है ना। ए डैश का क्या मतलब है, ए डैश का मतलब है यू के वे अवयव जो ए में नहीं है, तो ए में कौन कौन से, ए के इतने अवयव हैं, इन्हें छोड़ देंगे आप तो यू के रंगेंगे। फिर उसी प्रकार से यहाँ बी डैश की बात है, तो बी डैश का मतलब है बी के वे अवयव जो यू में क्या है, नहीं है, तो कौन कौन से हो जाएंगे वो रंगे जाने वाले पार्ट की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ ये वाला भाग रंगा जाएगा जो ए और बी से क्या रहेगा, बाहर रहेगा। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, A dash intersection B dash, ठीक है ना। यह है हमारा क्या, A dash intersection B dash, ठीक। अगले की ओर आगे बढ़ते हैं भैया। सवाल नंबर 3। सवाल नंबर 3 में उन्होंने कहा है कि A intersection B, A इंटरसेक्शन बी का होल डैश बनाइए। ए इंटरसेक्शन बी का क्या बनाइए, होल डैश बनाइए, ठीक है। देखिए ध्यान से, A dash A intersection B का होल डैश अगर ये बनाना है तो आपको प्रॉपर्टी याद हो तो इसे हम बनाने के लिए हम लोग ये भी बना सकते हैं A dash union B dash, ठीक है ना। ध्यान से देखिए, सबसे पहले हम आपको ए इंटरसेक्शन बी बना के दिखाते हैं। ध्यान से देखिए, हमने ये क्या ले लिया, यू, ठीक है। यहाँ हमने बना दिया ए और ये बना दिया क्या, बी। ये हमारा है ए और दूसरा कौन है, बी। इंटरसेक्शन बनाना है हमें, क्या बनाना है, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का क्या मतलब है, इंटरसेक्शन का मतलब है कि A intersection B, A intersection B, A intersection B में कौन सा रंगा जाएगा, ए और बी से जो छायांकित हैं, ए और बी से कौन है, जो छायांकित है, ठीक है ना। ये हमारा कौन है, ये है ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। जबकि हमें जो ज्ञात करना है वो क्या है, ए इंटरसेक्शन बी का डैश, ए इंटरसेक्शन बी का क्या, डैश। मतलब इसे छोड़ करके जो भी पार्ट आपको दिख रहा है वो क्या कर दीजिए आप, छायांकित कर दीजिए, ठीक है ना। हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, ये देखिए आगे के क्रम में जब बढ़ेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। ये हमारा ए था, ठीक है, ये ए है और ये कौन है, बी है, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसे छोड़कर शेष सभी भाग रंगने हैं, तो शेष सभी रंगेंगे तो कौन कौन सा रंगा जाएगा, ए डैश, ए डैश का मतलब ये पूरा रंगा जाएगा, ठीक है। फिर कौन रंगा जाएगा, पूरा बी डैश, पूरा कौन, बी डैश, ठीक है। ये हमारा क्या कहलाएगा, A dash, A dash, A intersection B का होल डैश, ठीक है ना, ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश। चौथी सवाल में उन्होंने कहा है A dash union B dash, A dash union B dash. तो आपको पता है इसकी प्रॉपर्टी होती है ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश। अभी अभी हम लोगों ने क्या किया है, ये देखिए वेन आरेख बनाया है, तो इसी प्रकार से ये अगली सवाल का वेन आरेख भी सवाल नंबर क्या रहेगा, 3 की तरह रहेगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 6। प्रश्न संख्या 6 में क्या है हमारे लिए, कह रहे हैं मान लीजिए कि किसी समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय सार्वत्रिक समुच्चय यू है, ठीक है ना। उन्होंने सवाल नंबर 7 में कहा कि जो यू है वो किसी समतल में स्थित त्रिभुजों का समुच्चय है, यक्स सच that x क्या समतल में स्थित त्रिभुजों का समुच्चय, त्रिभुजों का समुच्चय, ठीक है, आगे उन्होंने कहा है कि यदि ए उन सभी त्रिभुजों का समुच्चय है जिनमें कम से कम एक कोण 60 अंश से भिन्न है तो ए डैश क्या होगा। ए जो है क्या है, ए जो है वो ऐसे त्रिभुजों का समुच्चय है जिनमें कम से कम एक कोण क्या है, 60 अंश से भिन्न है। एक कोण क्या है, 60 अंश से भिन्न है। एक कोण 60 अंश से भिन्न होने का मतलब कि यदि त्रिभुज के तीनों कोण क्या हो जाएं, 60 डिग्री हो जाएं, क्या हो जाएं, 60 डिग्री हो जाएं, तो वो क्या है, समबाहु हो जाएगा। ठीक है ना, क्योंकि सभी कोण बराबर हैं तो सभी कोण बराबर होने के साथ क्या हो जाती है, भुजा भी बराबर हो जाती है। तो उन्होंने कहा है कि एक कोण भिन्न होना चाहिए, दो कोण बराबर हो सकते हैं, एक कोण 60 का नहीं होना चाहिए। ठीक है, मतलब कम से कम एक कोण क्या है, 60 से भिन्न है, एक कोण क्या है, 60 से भिन्न है, और बाकी कुछ भी। ठीक है, अगर एक कोण 60 से भिन्न होगा, ठीक है, तो ये सब कोण आपस में क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे। जब बदल जाएंगे तो वो त्रिभुज समबाहु नहीं होगा, बाकी कुछ भी हो सकता है। ठीक है ना, समबाहु को छोड़ करके, मतलब x such that x एक त्रिभुज जिसमें कम से कम एक कोण, कम से कम एक कोण 60 डिग्री का न हो, 60 डिग्री का न हो। ठीक है, 60 डिग्री से क्या हो, भिन्न हो, ऐसा भी लिख सकते हैं, 60 कोण 60 डिग्री से भिन्न हो। तो उन्होंने पूछा है ए डैश क्या होगा, क्या पूछा उन्होंने, ए डैश क्या होगा। ठीक है, 60 डिग्री से भिन्न होने का मतलब कि सभी, मतलब जितने भी प्रकार के त्रिभुज हैं वो सब इसके अंदर समाहित हैं, वो सब इसके अंदर समाहित है, सिर्फ और सिर्फ वही नहीं समाहित है जिसमें प्रत्येक कोण क्या होगा, 60 अंश का होगा। तो ए डैश क्या हो जाएगा, u minus ए, मतलब u में आने, ए में आने वाले सभी त्रिभुजों को छोड़ दीजिए, किसमें, ए में, यू ए में आने वाले सभी त्रिभुजों को क्या कर दीजिए, छोड़ दीजिए, सिवाय उस त्रिभुज के जो क्या हो, ए में ना आ रहा हो, उसे क्या कर लीजिए, यू से लिख लीजिए। तो वो कौन हो जाएगा, ए डैश बराबर यक्स सच that x, एक त्रिभुज जिसका प्रत्येक कोण, जिसका प्रत्येक कोण 60 अंश है, 60 अंश है। ठीक है ना, ये रहेगा आपका क्या आंसर। अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 7। प्रश्न संख्या 7 में उन्होंने कहा है कि निम्नलिखित कथनों को सत्य बनाने के लिए रिक्त स्थानों की क्या कीजिए, पूर्ति कीजिए। ठीक है, रिक्त स्थान को क्या करना है, भरना है। पहली सवाल में उन्होंने कहा है A union A dash, A union A dash बराबर क्या होगा। ठीक है, कथन हमें सत्य बनाने हैं, इस वजह से हमें वही भरने पड़ेंगे जो क्या हो, सही हो। तो ध्यान से देखिए, ए यूनियन ए डैश, अगर आप किसी समुच्चय, मान लीजिए हमने यू बराबर क्या ले लिया है, ए बी सी डी, क्या ले लिया, वर्णमाला में अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों का समुच्चय ले लिया है। और ए में क्या ले लिया है, ए में ले लिया है ए ई आई ओ और यू। ठीक है, तो हमारा ए डैश जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी सी डी एफ, क्या हो जाएगा, व्यंजनों का समुच्चय। और यदि हम लोग इन दोनों का क्या निकालें, यदि हम लोग इन दोनों का क्या निकालें, यूनियन निकालें, तो सभी अवयव आपस में क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे और क्या बना लेंगे, यू बना लेंगे। इसलिए यहां जो भरा जाएगा वो कौन भरा जाएगा, यू। ठीक है ना, पहली सवाल को सत्य बनाने के लिए हमें वहां क्या भरना पड़ेगा, यू भरना पड़ेगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 2। प्रश्न संख्या 2 में उन्होंने कहा है कि यदि फाई डैश है, क्या है, phi dash, phi dash intersection A करना हो, फाई डैश इंटरसेक्शन क्या करना हो, ए। तो बताइए ये कथन सत्य कब होगा, क्या क्या भरा जाए कि ये बात क्या हो जाए, सत्य। फाई डैश, फाई डैश का मतलब क्या है, मान लीजिए हमारे पास कोई समुच्चय बी है और उसमें कोई भी अवयव नहीं है, कोई भी अवयव नहीं है, तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, रिक्त समुच्चय। क्या बोलेंगे, रिक्त समुच्चय। तो अगर हम लोग बी डैश ज्ञात करें, क्या ज्ञात करें, बी डैश, तो इसमें ऐसा कोई भी अवयव ही नहीं है जो यू में नहीं है, यही तो बात है। तो जो बी डैश हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारे पास, यू। क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। और इसे हम लोग क्या बोलेंगे तब, फाई डैश। क्या बोलेंगे, फाई डैश। ठीक है ना, फाई डैश। और फाई डैश का यदि किसका, फाई डैश का यदि बी से क्या हो जाए, इंटरसेक्शन हो जाए, बी से क्या हो जाए, फाई डैश में हमारे पास सभी अवयव हैं और हम उसका हमारे साथ बी के साथ क्या हो जा रहा है, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, दोनों में उभयनिष्ठ, दोनों में उभयनिष्ठ हो, तो ऐसा कोई इंटरसेक्शन बी अगर हम लोग करें तो हमें ऐसा कोई भी अवयव नहीं मिलेगा जो इन दोनों में क्या हो, मिल रहा हो। इसलिए ये भी बात क्या हो जाएगी, सत्य बनाने के लिए यहाँ जो भरना पड़ेगा वो क्या हो जाएगा, फाई। ठीक है ना, रिक्त समुच्चय। आगे बढ़ते हैं, आगे उन्होंने कहा है A intersection A dash, A intersection A dash, A intersection A dash का क्या मतलब है कि इन दोनों में कॉमन जो है वो उसका इंटरसेक्शन। तो भैया आप देख रहे हैं ए में ए ई आई ओ यू है और ए डैश में कौन है, बी सी डी, ये स्वरों का है और ये किसका है, व्यंजनों का है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फाई। एक भी ऐसा अवयव नहीं है जो इन दोनों में क्या हो, उभयनिष्ठ हो। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ हमारे पास चौथी सवाल उन्होंने दी है कि you dash intersection A ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करिए, U dash intersection A, U dash intersection A।
You dash intersection क्या ए, ठीक है। देखिए you dash intersection A क्या है हमारे पास, you dash. सबसे पहले तो हमारे पास यू है और हम लोग क्या निकाल रहे हैं, you dash. इसका क्या मतलब है, यू से यू को ही क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। यू से ही यू को क्या करना है, मतलब यू के वे हो जो यू में ही नहीं है, तो ऐसा कोई है ही नहीं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा ये, इसका मतलब है हमारे पास क्या, फाई, क्या है फाई, और इसका इंटरसेक्शन करना है किससे, ए से। किसी रिक्त समुच्चय का यदि ए से इंटरसेक्शन करेंगे तो हमें फिर से वो क्या मिलेगा, फाई ही मिलेगा, ठीक है सौरभ। तो इस प्रकार आपकी चारों सवाल क्या होती है, समाप्त होती है सातवीं की। सॉरी, यहाँ देखिए जरा, ये सवाल नंबर 2 में यहाँ क्या लिखा है, यहाँ लिखा है हमारे पास phi dash intersection A, phi dash intersection A. तो फाई डैश का जो मतलब होता है वो क्या होता है, यू, क्या होता है, यू, ठीक है ना। फाई डैश you हो जाएगा इंटरसेक्शन ए, ठीक है ना। अगर हम लोग यू का इंटरसेक्शन ए के साथ करेंगे तो देखिए यू का अगर ए के साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो जो अवयव हमें मिलेंगे वो कौन मिलेंगे, ए के ही मिलेंगे, इसलिए हमारा यह आंसर क्या होगा, ए होगा, ठीक है ना। पहले में हमारा क्या होगा यू, दूसरे में क्या होगा ए, तीसरे में क्या होगा फाई, और चौथे में भी क्या होगा फाई। इस प्रकार आपकी प्रश्नावली 1.5 क्या होती है, समाप्त होती है। I hope video आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।